आप सबका मेरी चैनल जैम जी को में फिर से स्वागत है आज मैं आ गई हूँ फिर से आपके लिए एक नई रेसिपी के साथ आज हम बनाने जा रहे हैं कुछ ऐसी आइटम जो स्वीट है और हाँ इसको आप बच्चों को भी खिला सकते हैं इवन आप फास्ट वगिरा में भी यह खा सकते क्योंकि यह पराद में भी चलेगा आज हम बनाने जा रहे हैं एपल का हल्वा जो की बहुत ही इजी है 15 मिनिट में हम इसको बना सकते हैं बच्चों वैसे तो एपल खाते हैं पर कई बच्चे एपल खाना पसंद नहीं करते तो उसको आप यह हल्वा बना के भी खाने में पहला खाली है और उसको पता भी नहीं चलेगा कि उन लोगों ने एपल का हल्वा खा लिया है और फास्ट व source हमें अच्छा लगता है एगर कि लोगों को बहुत स्वेट अच्छा लगता है तो उनके लिए यह बहुत ही अच्छा है चलो सो स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी जो है एपल का हल्वा सो लेट स्टार्ट अब एपल का हल्वा बनाने के लिए मैंने यहां पे 500 ग्राम एपल ले लिये और इसको मैंने कद्दुकस कर लिये है आप चाहो तो इसको मिक्से में इसकी पेस्ट भी कर सकते हो अब यहां पे मैं देट चम्मच घी ले रही हूँ सो अब हम आखी गरम हो गया है तो अब हम डार देंगे आपे कद्दुकस किया हुआ हमारा एपल मेनी आप एपल 500 ग्राम लिये हुए है अब इसको अच्छी तरह से हमें चलाना है ताकि हमारे एपल थोड़े थोड़े पक जाए हमें इसको कंटीनू से लाते रहना है जिससे हमारे एपल नीचे चिपक न जाए वैसे तो एपल सोफ्ट होते है तो इसको पकने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा तो ये थोड़ी ही देर में पक जाएंगे और हमें गेस की फ्रॉम मेडियम रखनी है मेडियम टू लो पे ही हमें इसको चलाते रहना है ताकि हमारे एपल अच्छे से पक जाए और इसका जो एपल का रह से वो मैंने निकाला नहीं है वो मैंने इसमें ही एड़ कर दिया है अब आप देख सकते हो कि हमारा पानी पूरी तरह से इसमें खतम हो गया है सो अब हम इसमें डाल देंगे एक कब दूद अब वापिस इसको हमें ही लाना है और अच्छे से इसको चलाते रहना है जिसके इसका दूद का पूरा मावा बन जाए अब हमें कंटिनियूस चलाते ही रहना है आप देख सकते हो अभी इसमें दूद कितना सारा है अब हमें इसमें आदे से थोड़ा ज्यादा कब चीनी एट कर देनी है मैंने यहाँ पे इतनी चीनी ली है अगर आप चाहो ज्यादा स्वीट अच्छा आपको लगता हूँ तो आप एक कब चीनी ले सकते हो मैं यहाँ पे आगे मिठाई मेट डानने वाली हूँ इसलिए मैंने यहाँ पे चीनी की क्वॉंटिटी थोड़ी कम रखी है अब हमें अच्छे से चलाना है ताकि हमारी चीनी जो डाली है वो पूरी तरह से मेल्ट हो जाए और इसमें पूरे से अच्छे से मिक्स हो जाए अब यहाँ पे हमारी पूरी चीनी मेल्ट हो गई है सो अब हम यहाँ पे डाल रहे हैं मिठाई मेट ये आपको कोई भी डेरी सोप से या तोमूल पालार से आसानी साब को मिल जाएगा यहाँ पर में चार छोटा चम्मच ये मिठाय मेट यूज़ कर रही हूँ ये भी थोड़ा स्वीट होता है इसलिए हमने थोड़ी ट्रेनी की क्वांटिटी कम रखी थी क्योंकि फिर वो ज्यादा स्वीट हो जाता हमारा हलवा अब मैं अच्छे से इसको चलाते रहना है हमने मिठाय मेट डाला है वो पूरा मावा हो जाएगा और इसमें एकदम अच्छे से गुल जाएगा और इसका स्मेल और टेस्ट भी बहुती बढ़िया आती है अब आप देख सकते हो कि इसमें पूरी अच्छी तरह से ये मिठाय मेट जो है वो मेल्ट हो गया है झाला है अब मैं इसमें डाल रहे हूँ एक बड़ा चमच, दूद का पाउडर, मिल्क पाउडर इससे क्या है कि इसमें बहुत ही अच्छा गाड़ा हो जाएगा और यह टेस्ट में भी बहुत ही बढ़िया लगेगा यह अगर आप चाहो तो डाल सकते हो अदरवाइस इसको आप स्कीप कर सकते हो अब मैं इसमें थोड़ी से किस्मिस एड़ कर रही हूँ जिसका टेस्ट भी इसमें बहुत ही अच्छा लगता है वापिस से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह मैंने अभी इसलिए डाल दी है कि हलवे के साथ थोड़ी सॉफ्ट भी हो जाए क्योंकि हलवा अभी गरम है तो इसमें यह सॉफ्ट हो जाए और गेस की फ्लेम हमने स्लोपे रखी हुई है अभी मैं यहाँ पर 4-5 ड्रॉप्स वेनिला एसेंस के डाल रही हूँ 4-5 ड्रॉप्स जिससे इसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आएगा और यह इसकी स्मेल भी बहुत ही अच्छी आएगी बस अब हमारा हलवा बिलकुल रेडी है हमें गेस की फ्लेम ओफ कर देनी है और इसको 2 सेकंड के लिए कंटीनिउस चलात ना आए जिससे क्या है के हमारा हलवा चिपक न जाए अब हमारा हलवा बिलकुल रेडी हो गया है आप इसको फास्ट वगिरा में भी खा सकते हैं और अगर आप छोटे बच्चों के लिए कर रहे हो तो आप चीनी की वज़ाए गुड़का उपयोग कर सकते हो और आप वेनिला एसंस को भी स्कीप कर सकते हो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक एंच शे